नमस्कार दोस्तों, Shashank Target Education में आप सबका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आइए ध्यान से हम लोग एक एक टॉपिक को देखेंगे। आज syntax का टॉपिक हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। ध्यान से समझिएगा, चूंकि syntax एक लंबा टॉपिक है, इसको हम लोग बिंदुवार समझेंगे, एक एक करके समझेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। यदि आप चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। चलिए, एक लंबी यात्रा है, चूँकि बहुत सारे नियम आप जानते हैं कि syntax क्या है। तो एक्चुअली में syntax क्या है बच्चों, तो ये नियमों का संग्रह है। बहुत सारे इसमें रूल्स हैं जिससे आप इंग्लिश को अपने करेक्ट कर पाते हैं। तो एक प्रकार से ये आपको ऐसे टूल्स, ऐसे माध्यम, ऐसे तौर तरीके बताती है जिससे आप इंग्लिश ग्रामर को बहुत एग्जैक्टली और करेक्टली लिख पाते हैं, एक्सप्रेस कर पाते हैं। तो पहला रूल यहाँ से देखना हम लोग शुरू करते हैं। ध्यान से देखिएगा, एक एक बातें आपको समझ में आएंगी। ऐसे वाक्यों में जिसमें कोरी कल्पना, कोरी कल्पना ध्यान दीजिएगा, ये बिंदुओं को ध्यान दीजिएगा, इच्छा या शर्त आदि का भाव झलकता हो, वहाँ सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ भी प्लूरल वर्ब का प्रयोग किया जाता है। मतलब यस, वैसे तो आप सब जानते हैं टेंस के नियमानुसार सारी चीज़ें कि अगर सिंगुलर सब्जेक्ट रहा तो आप सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करते हैं, लेकिन जहाँ पर कोरी कल्पना, इच्छा या शर्त के भाव हो, वहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ भी आप प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं। एक एग्जाम्पल आप हमारे साथ देखेंगे तो बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। जैसे I wish I were the president of India. ये देखिए मेरी कोरी कल्पना ही तो है कि I wish I were the president of India. ये मैं ऐसी कल्पना करता हूँ कि मैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होता। तो यहाँ पर देखिए आई के साथ अमूमन आप सब जानते हैं कि आई के साथ किसका प्रयोग होता है बच्चों, तो आई के साथ वॉज का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है आई के साथ? वॉज का। लेकिन यहाँ पर आई के साथ किसका प्रयोग किया गया है? वर का। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक कोरी कल्पना है। एक और एग्जाम्पल देखिएगा, I wish it were possible. मैं ऐसी आशा करता हूँ, कल्पना करता हूँ कि ये संभव होता। अब यहाँ पर भी कल्पना है। वैसे तो जानते हैं आप ही, she, it और नेम क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब ही प्रयोग में लाई जाती है। लेकिन देखिए इट के साथ मैंने किसका प्रयोग किया है, इट के साथ मैंने वर का प्रयोग किया है। और ऐसा क्यों किया है आप समझ गए होंगे, चूंकि यहाँ पर भी क्या है, कोरी कल्पना है। चलिए दूसरे नियम की ओर हम लोग बढ़ते हैं, सेकेंड रूल देखते हैं। इनमें ऑफ के पहले ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है जिनकी संख्या अनिश्चित है। इस प्रकार के वाक्यों में ऑफ के बाद आने वाले नाउन के अनुसार वर्ब का नंबर और पर्सन लिखा जाता है। वेरी सिंपल थिंग है, बहुत अच्छे से आप समझ जाएंगे। अभी एग्जाम्पल के अनुसार इसे हम लोग देखेंगे। अगर आप कोई भी इंडेफिनिट नंबर लिखते हैं और उसके बाद आप नाउन लिखते हैं, ध्यान से समझिएगा इस बात को कि ऑफ के पहले ऐसे शब्द प्रयोग किए जाते हैं जिनकी संख्या अनिश्चित हो। जैसे इंडेफिनिट नंबर कोई भी प्रयोग किया जाएगा, नंबर ऑफ पीपल, कोई भी नाउन आप यूज करेंगे तो पहले उसकी क्या है, इंडेफिनिट नंबर, जिसके नंबर्स निश्चित नहीं होते हैं नाउन के पहले उन्हीं का प्रयोग हम लोग करते हैं। तो इंडेफिनिट नंबर ऑफ, अगर आप नाउन जैसे समझिएगा ध्यान से, जैसे यहाँ नाउन है, नाउन के पहले ऑफ है, तो इस ऑफ के पहले ये तय है कि इंडेफिनिट नंबर होगा। नंबर ऑफ पीपल, यहाँ पीपल के नंबर्स एग्जैक्टली आपको नहीं पता है। Number of boys, number of boys में क्या लड़कों को आपको एग्जैक्टली नंबर्स नहीं पता है, तो जब एग्जैक्ट नाउन के नंबर्स ना पता हो तो ऑफ के पहले इंडेफिनिट नंबर का प्रयोग होता है। जैसे अ नंबर ऑफ, मान लीजिए बॉयज़ कह दिया, मोस्ट ऑफ पीपल्स कह दिया, या जो भी आप कहना चाहते हैं मोस्ट ऑफ पीपल कह दिया। तो इस तरीके के वर्ड जब आप यूज करते हैं तो ऑफ के पहले जितनी भी चीज़ें यूज होती हैं, जैसे देखिए अ नंबर, अ नंबर कब प्रयोग किया जाता है इसका, इसका प्रयोग तब किया जाता है जब आपको नाउन की संख्या एग्जैक्टली ना पता हो। मोस्ट ऑफ का प्रयोग कब करते हैं, जब आपको इसकी संख्या एग्जैक्टली ना पता हो नाउन की। सम ऑफ का भी प्रयोग इसी प्रकार आप करते हैं, तो सम ऑफ का भी प्रयोग तभी आप करते हैं जब एग्जैक्टली आपको नाउन नहीं पता होता कि एक्चुअली नाउन कितना है। आप एक संभावना व्यक्त करते हैं, एक अनिश्चित प्रकार का स्टेटमेंट देते हैं किसी नाउन को लेकर के। तब हम लोग जैसे बोलते हैं कि यहाँ पर कुछ आदमी थे, बहुत सारे लोग थे, बहुत सारे लोग में कितने लोग थे नहीं पता है, तो नंबर ऑफ पीपल, ठीक है। ज़्यादातर लोगों ने सफ़ेद कपड़े पहने थे, तो ज़्यादातर में भी तो एग्जैक्टली आपको नंबर नहीं पता है, तो मोस्ट ऑफ पर्सन आप बोल सकते हैं, मोस्ट ऑफ द पीपल बोल सकते हैं, तो ये आप बोलेंगे यहाँ पर, ध्यान से समझिएगा। तो ये most of, number of, some of का प्रयोग आप तब करते हैं जब नाउन की संख्या आपके सामने निश्चित ना हो। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले नियम को देखते हैं। यदि नंबर के पहले द का प्रयोग होता है तो वर्ब सदैव सिंगुलर रहता है। वेरी इंपॉर्टेंट लॉ, बहुत बार कॉम्पिटिटिव परीक्षाओं में भी और बोर्ड परीक्षाओं में भी यहाँ से प्रश्न पूछे गए हैं। यदि नंबर के पहले द का प्रयोग होता है, ध्यान से समझिएगा, कोई नंबर आएगा, नंबर के पहले किसका प्रयोग होगा, द का प्रयोग होता है, तो वर्ब सदैव सिंगुलर रहता है। वर्ब जो भी आप प्रयोग करेंगे कैसी करेंगे, सिंगुलर करेंगे, क्योंकि द नंबर का अर्थ निश्चित संख्या से है। कभी भी नंबर के पहले द आ जाता है तो वो संख्या कैसी हो जाती है बच्चों, निश्चित हो जाती है, ध्यान रखिएगा। जैसे द नंबर ऑफ बॉयज़, ये देखिए the number of boys is increasing. अब मैंने यहाँ पर इज का प्रयोग किया है ना कि आर का। लो आप मत ये समझिएगा कि बॉयज़ है, बॉयज़ है तो बहुत सारे लड़के हैं, लेकिन उनकी संख्या निश्चित है, the number of boys is increasing. तो ये नंबर के पहले कभी भी द आ जाता है, आर्टिकल कौन सा आ जाता है, द आ जाता है, तो याद रखिएगा उसके साथ सदैव सिंगुलर वर्ब का आप प्रयोग करेंगे। ओके, चलिए और आगे बढ़ते हैं। यदि ऑफ के पहले द परसेंटेज रहे तो वर्ब सिंगुलर होगा, परसेंट नहीं, द परसेंटेज की बात कर रहा हूं, किसकी, द परसेंटेज.
कभी भी वर्ब के पहले क्या हो, द, याद रखिएगा यदि ऑफ के पहले द परसेंटेज रहे तो वर्ब कैसा होगा, सिंगुलर आप यूज करेंगे। जैसे the percentage of illiterate person is very high, ये देखिए द परसेंटेज आया है, ये ध्यान से देखिए, और ऑफ के पहले आया है तो ऑफ के पहले आया, ये तो मैंने रूल बताया। यदि ऑफ के पहले द परसेंटेज रहे तो सिंगुलर वर्ब यूज होगा। The percentage of illiterate person is very high, न कि आर वेरी हाई। मैंने क्या बोला, इज वेरी हाई, आप समझ गए होंगे। आइए अगले रूल की ओर बढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जिनका सिंगुलर तथा प्लूरल एक होता है, ये भी काफ़ी भ्रामक होता है, काफ़ी परेशान करता है, तो इसको भी बहुत ध्यान से समझिएगा। कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जिनका सिंगुलर तथा प्लूरल एक होता है, चाहे आप सिंगुलर फॉर्म में यूज करिए चाहे प्लूरल में, वर्ड वही रहेगा। हाँ, हेल्पिंग वर्ब आप बदलेंगे, अगर प्लूरल सेंस में कर रहे हैं तो आर लगा देंगे, डू लगा देंगे, लेकिन सिंगुलर सेंस में कर रहे हैं तो डज लगाएँगे, इज लगाएँगे। ये सारी बातें ही निर्भर करेंगी कि वो वर्ड किस सेंस में यूज हुआ है, सिंगुलर सेंस में या प्लूरल। बाकी आप उसको देख करके अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं वो कौन सा वर्ड है। तो जैसे शीप, जैसे एक वर्ड आपको क्या मिल गया, शीप मिल गया। तो शीप एक ऐसा वर्ड है जो सिंगुलर फॉर्म में भी हो चाहे प्लूरल फॉर्म में हो, वो शीप ही लिखा जाता है। आप उसे शीप्स नहीं कर सकते हैं। क्या नहीं कर सकते हैं? शीप्स नहीं कर सकते हैं। चाहे वो सिंगुलर फॉर्म में हो या प्लूरल फॉर्म में हो, वो बिल्कुल वैसा ही लिखा जाएगा। जैसे many sheeps are grazing in the field, यहाँ कई सारे शीप्स की बात हो रही है, चूंकि उसके पहले क्या लगा हुआ है, मेनी, जो ये प्रदर्शित करता है कि ये प्लूरल है। लेकिन वहीं पर अगर लिख दिया the sheep is under the tree, इसका मतलब वहाँ पर एक शीप है जो क्या है, पेड़ के नीचे है। अब आप मेरी बात समझ गए होंगे, शीप में कोई अंतर नहीं है, लेकिन हाँ उसके साथ जो वर्ब लग रही है वो ये बता रही है कि वो सिंगुलर फॉर्म में है बच्चों या प्लूरल फॉर्म में है। ध्यान रखिएगा इस बात को, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। चलिए अगले रूल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। यदि स्कोर हंड्रेड थाउजेंड डजन के पूर्व संख्या का प्रयोग हो, बड़ा ही इंपॉर्टेंट रूल ये भी है, स्कोर हंड्रेड थाउजेंड डजन के पूर्व कोई संख्या आ जाए तो इनके बाद फिर एस नहीं लगाते हैं। जैसे डजन्स, हंड्रेड्स, थाउजेंड्स, डजन्स, ये सब का प्रयोग नहीं कर सकते हैं आप, एस नहीं लगा सकते अगर उसके पहले कोई नंबर आ गया, कोई संख्या आ जाए तो। जैसे आई बॉट फाइव डजन, अब आप यहाँ फाइव डजन्स नहीं लिख सकते हैं, फाइव डजन्स बिल्कुल भी नहीं लिख सकते हैं। आप क्या लिखेंगे, फाइव डजन, क्योंकि इसके पहले एक नंबर आ गया ना फाइव। जैसे सिक्स हंड्रेड रुपीज़, अब आप यहाँ पर सिक्स हंड्रेड्स नहीं लिख सकते हैं। जब भी डजन, थाउजेंड, हंड्रेड, स्कोर, इन सब के पहले कोई नंबर आ जाए तो फिर उसके आगे आप एस नहीं लगाते हैं। वेरी सिंपल। चलिए, कुछ नाउन देखने में सिंगुलर है किंतु उनका प्रयोग किस तरह होता है, प्लूरल की तरह होता है, ध्यान रखिएगा। कुछ नाउन्स देखने में कैसे हैं, सिंगुलर होते हैं किंतु उनका प्रयोग कैसा होता है, प्लूरल। उसमें एस या एस नहीं दिखेगा, आप अंदाजा नहीं लगा पाएंगे कि प्लूरल है।
लेकिन वो यूज कैसा होता है, प्लूरल सेंस में। आइए एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे the cattle are grazing in the field. Cattle क्या है, the cattle are grazing in the field. तो अब ये देखिए कैटल, कैटल कहीं से भी देखने में आपको क्या नहीं लग रहा है, कहीं से भी ये प्लूरल आपको प्रतीत नहीं हो रहा है, क्योंकि कैटल्स ऐसे शब्द नहीं लिखे जाते। वैसे कैटल का कैटल्स कभी लिख भी नहीं सकते आप। पुलिस, ये सब, ये सारे वर्ड कैसे होते हैं, जनरली प्लूरल फॉर्म में ही यूज होते हैं। देखने में तो सिंगुलर होते हैं लेकिन यूज में कैसे ला जाते हैं, पुलिस। जैसे कैटल आर ग्रेजिंग, आप कैटल इज ग्रेजिंग कर देंगे तो आपका सेंटेंस वही गलत हो जाएगा। The police have arrested the thief, the police has arrested the thief करेंगे तो आप वही गलत हो जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा ये कुछ शब्द ऐसे हैं जो देखने में कैसे होते हैं सिंगुलर, लेकिन होते कैसे हैं एक्चुअली में, इनका प्रयोग कैसे होता है प्लूरल फॉर्म में। कुछ नाउन्स देखने में प्लूरल होते हैं किंतु इनका प्रयोग सिंगुलर की भांति होता है। याद रखिएगा कुछ नाउन्स देखने में तो प्लूरल होते हैं किंतु इनका प्रयोग कैसा होता है, सिंगुलर की भांति होता है। इसमें बहुत सारे शब्द हैं, जैसे मैथमेटिक्स। अब देखो तो एस लगा है लास्ट में, लास्ट में क्या लगा है, एस। जितने सब्जेक्ट नेम है, कई सब्जेक्ट नेम्स ऐसे होते हैं बच्चों जिसके लास्ट में एस आपको देखने को मिल ही जाता है आसानी से। जैसे मैथमेटिक्स ऐसा है, लेकिन ये प्लूरल तो है नहीं क्योंकि this is the subject name, और नेम क्या होते हैं, हमेशा सिंगुलर होते हैं। मैथमेटिक्स इज डिफिकल्ट सब्जेक्ट, या देखो इज लगाया मैंने। द न्यूज़, न्यूज़ में भी एस लगा है, लेकिन न्यूज़ क्या है, तमाम तरह के छोटे छोटे कुल मिला के सूचनाओं का समूह होता है, तो समूह हो गया तो कलेक्टिव फॉर्म में आ गया एकदम, और उसे सिंगुलर फॉर्म में ही हम लोग यूज करते हैं। The news of his death is true, यहाँ पर भी देखिए हमने किसका प्रयोग किया है, इज. और ऐसा ही नहीं, मैथमेटिक्स है, पॉलिटिक्स है, कुछ भी इस तरीके के आप देखेंगे, सिविक्स है, सब में एस आ रहा है, लेकिन वो सब सिंगुलर फॉर्म में। फिजिक्स है, ये भी क्या है, फिजिक्स में भी एस आ रहा है लास्ट में, लेकिन ये सब भी कैसे होते हैं, सिंगुलर फॉर्म में ही प्रयोग में लाए जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा इस बात को। कुछ नाउन्स का प्लूरल होता ही नहीं है, वे सिंगुलर में ही प्रयोग किए जाते हैं। जैसे सीनरी, जैसे क्या, सीनरी, जैसे पोएट्री, ये सब का क्या होता है, कभी भी प्लूरल फॉर्म नहीं यूज होता। मैंने उन्हीं एग्जाम्पल्स को लिए लिया है जो एग्जाम में पूछे गए हैं। मैं उन्हीं एग्जाम्पल्स को यहाँ रख रहा हूँ जो एग्जाम में क्या हुए हैं, पूछे गए हैं। याद रखिएगा कुछ नाउन्स का प्लूरल नहीं होता, वे सिंगुलर में ही प्रयोग में लाए जाते हैं, जैसे सीनरी और पोएट्री, और ऐसे बहुत सारे और शब्द हैं जैसे फर्नीचर। ठीक है, चलिए और आगे थोड़ा बढ़ते हैं हम लोग, ध्यान से देखेंगे। कुछ ऐसे होते हैं नाउन्स जो प्लूरल में ही होते हैं, उनका सिंगुलर नहीं होता है। वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा इसे। जैसे सीजर्स, यहाँ मैंने डिस्कस कर दिया चीज़ों को, चूंकि ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, बहुत अच्छे से नोटिस कर लीजिएगा। सीजर्स, स्पेक्टिकल्स, ट्राउजर्स, सीजर्स मतलब कैंची है, trousers, socks, shorts, pantaloons, arms, thanks, wages, annals, riches, tidings, premises, ये सारे शब्द हैं जो सदैव ही प्लूरल में होते हैं, इनका कोई सिंगुलर फॉर्म नहीं होता। जैसे my spectacles are very costly, मेरे चश्मे क्या हैं, बहुत ही महँगे हैं। अब स्पेक्टिकल्स आ गया तो आप इसके साथ इज नहीं लगा सकते हैं, ये सदैव आर ही लगेगा इसके साथ, प्लूरल वर्ब ही इसके साथ हमेशा लगेंगे। हर सीजर्स आर ब्लंट, यहाँ सीजर्स के साथ भी मैंने क्या लगाया है, देखिए तो आर लगाया है, इज का प्रयोग मैंने नहीं किया है, क्योंकि ये वर्ड ऐसे हैं जिनके साथ हमेशा प्लूरल वर्ब ही आती है। लेकिन याद रखिएगा, अगर इन्हीं के साथ पेयर ऑफ का प्रयोग कर दिया जाए, इन्हीं शब्दों के साथ जो मैंने ऊपर डिस्कस किया है, अगर पेयर ऑफ का प्रयोग कर दिया जाए तो वर्ब कैसी हो जाती है बच्चों, सिंगुलर हो जाती है। वर्ब कैसी हो जाती है, ये सिंगुलर हो जाती है, ये बात याद रखिएगा। एक एग्जाम्पल देखिए, अब पेयर ऑफ ट्राउजर्स, अभी तो ट्राउजर्स अकेले आता तो इसके साथ हैव लगाता मैं, हैज़ ना लगाता, लेकिन अब पेयर ऑफ आ गया और मैंने बताया है कि trousers, scissors, spectacles, thanks, wages, इन सब के पहले अगर पेयर आ जाता है तो अगर पेयर आ जाता है बच्चों तब उसको हम सिंगुलर फॉर्म में यूज करते हैं। इसीलिए देखिए मैंने यहाँ हैव बीन नहीं बल्कि क्या लगाया है, हैज़ बीन लगाया है। चलिए और आगे बढ़ते हैं अगले रूल की ओर। ध्यान से देखते रहिए, सब आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा और एक एक बातें आपकी क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। चलिए आइए अगले रूल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित नाउन्स सिंगुलर में प्रयोग होते हैं। हाँ, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया है। नेम्स ऑफ डिजीज़ में दो नाम है जो याद रख लीजिए, ये सदैव सिंगुलर, देखने में प्लूरल होते हैं लेकिन सिंगुलर फॉर्म में ही यूज होते हैं, जैसे मीजल्स और मम्स, ये नाम है, नेम ऑफ डिजीज़ है, रोगों के नाम है। Mumps is a dangerous disease, अभी भले ही एस लग रहा है मम्स में, आपको एस दिख रहा है, लेकिन चूंकि this is the name of the disease और नेम है तो नेम सदैव सिंगुलर होता है बच्चों, इसलिए मैंने इसके साथ इज लगाया। आप आर या वर इस सब का प्रयोग नहीं कर सकते। नेम ऑफ द गेम्स, कुछ गेम के नाम है जो देखने में प्लूरल होते हैं, जैसे कार्ड्स, बिलियर्ड्स, ये सब देखने में प्लूरल लग रहे हैं लेकिन ये सिंगुलर ही यूज होते हैं। क्यों? जैसे देखिए cards is popular in our country, ताश का जो खेल है, पत्तों का जो खेल है हमारे देश में बहुत प्रसिद्ध है। ये जो कार्ड्स है, this is the name of the game, और नेम क्या होता है, सदैव सिंगुलर होता है। इसे देखने में भले ये प्लूरल लग रहा है लेकिन आप इसे सिंगुलर मानेंगे। चलिए अगले रूल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। मटेरियल और ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन, ये तो बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं कि कभी मटेरियल नाउन हो बच्चों या ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन हो, मटेरियल नाउन या ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन, ये सदैव सिंगुलर में ही प्रयोग में आया जाता है। किसमें? सिंगुलर में। इनके, उनको कभी भी प्लूरल में यूज नहीं करना चाहिए। जैसे मटेरियल नाउन, जैसे सोना, चांदी, दूध, जितने भी मटेरियल्स हैं आपके, इन सबको, इन सब के साथ हम लोग क्या करते हैं, सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग करते हैं। जैसे gold is costly, gold is costly. अब गोल्ड के साथ हम किसका यूज कर रहे हैं, इसका यूज कर रहे हैं, ना कि आर का। My sympathy, sympathy means abstract noun, जिसमें भावनाएं आती हैं, खुशहाली, जैसे happiness, sympathy etcetera. My sympathy is always with you, मेरी सहानुभूति सदैव आपके साथ है। सहानुभूति क्या है, एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, एक जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होने की वजह से इसके साथ सदैव सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे, कभी प्लूरल नहीं कर सकते हैं। आइए अगले रूल की ओर बढ़ते हैं।
जब कलेक्टिव नाउन्स के बाद सीधे वर्ब का प्रयोग हो, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण, ध्यान दीजिएगा इसमें। जब कलेक्टिव नाउन्स के बाद सीधे वर्ब का प्रयोग हो और उसका अर्थ एक प्रतीत हो तो सिंगुलर वर्ब अन्यथा प्लूरल वर्ब का प्रयोग करना चाहिए। बहुत सिंपल तरीके से समझिए कि कलेक्टिव नाउन के बाद वैसे तो आप सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग करेंगे, लेकिन अगर वो कलेक्शन जो दिखा रहा है वो कई पार्ट में बटा हो तब वो प्लूरल हो जाता है। बहुत ध्यान से समझिएगा। जैसे the committee was unanimous on this point. Unanimous का मतलब सर्वसम्मत, एक मत। कमेटी तमाम बिंदुओं पर एक मत है, बटी नहीं है, एक मत है, यूनानिमस है, एक मत है। और जब एक मत है तो फिर ये तो कंप्लीट समूहवाचक हो गया कि जो कमेटी है सब एक ही बात पर सहमत है, कमेटी बटी नहीं है कई विचारों में। इसका मतलब ये क्या है, बिल्कुल इसके साथ सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग होना चाहिए। लेकिन वही कमेटी है, <clears throat> याद रखिएगा, कमेटी तो वही है, वो समूहवाचक ही है, कलेक्टिव नाउन ही है, लेकिन उसके यूज को देखिए, अगर वो बटा हुआ नजर आता है तो आप उसे प्लूरल फॉर्म में यूज करेंगे। जैसे the committee were divided in their opinions. अब की बार जो कमेटी है इसके साथ मैंने वर का प्रयोग किया है क्योंकि इसके ओपिनियन डिवाइडेड है, बहुत सारे अलग अलग लोगों के अलग अलग विचार और विचारों के अनुसार वो कमेटी क्या है, कई भागों में बटी हुई है। तो कमेटी इज दैट वर्ड, भाई सिमिलर वर्ड है, यहाँ पर भी आपने कमेटी का यूज किया है, यहाँ पर भी आप कमेटी का यूज कर रहे हैं, लेकिन दोनों में फ़र्क है। जब वो यूनानिमस है, सर्वसम्मत है, बटी हुई नहीं है, तब तो वो सिंगुलर है, लेकिन जब वो बट गई कई विचारों में, कई धाराओं में, तो समझ जाइएगा वो फिर क्या है बच्चों, प्लूरल फॉर्म में यूज होगी। तो वैसे तो आप कलेक्टिव नाउन को देखिए, अगर वो यूनानिमस है, सर्वसम्मत है, एक ही धागे में पिरोई गई है, सब यूनाइट हैं, तो आप उसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज करिए, अन्यथा उसके साथ क्या हो जाएगा, प्लूरल वर्ब का प्रयोग करें। आइए अगले रूल की ओर बढ़ते हैं। यदि वाक्य का सब्जेक्ट कोई ऐसा नाउन हो जिससे निश्चित वेट्स, मेजर्स, अमाउंट, डिस्टेंस का बोध हो तो प्लूरल रहने पर भी सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल से समझेंगे तो एकदम क्लियर हो जाएगा। चाहे वो कोई डिस्टेंस हो, कोई मेजरमेंट हो, कोई भार हो, इसमें अगर कहीं बहुत एग्जैक्ट चीज़ लिख दी गई हो एकदम कि इतना ही किलोमीटर है, इतना ही मील है, इतने ही रुपए हैं, तो भले ही वो प्लूरल हो लेकिन आप यूज कैसे करेंगे उसे सिंगुलर में। जैसे फिफ्टीन माइल्स, अब माइल्स में एस लगा है और वो एक से अधिक माइल्स है भी, एक से अधिक मील है भी, इसके साथ तो आप आर का प्रयोग कर देंगे, लेकिन जैसे आप ऐसा करेंगे आपका वाक्य क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। चूंकि मैंने कहा कि अगर एग्जैक्ट मेजरमेंट दे दे, एग्जैक्ट डिस्टेंस दे दे, एग्जैक्ट वेट दे दे, तो आप उसके साथ सदैव सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग करेंगे। इसीलिए 15 माइल्स के साथ मैंने इसका प्रयोग किया है। फाइव रुपीज़ एग्जैक्ट काउंटिंग है, कितना, फाइव रुपीज़ एग्जैक्ट काउंटिंग है, एग्जैक्ट काउंटिंग है तो इसके साथ भी आप किसका प्रयोग करेंगे, इसका ही प्रयोग करेंगे, आर का नहीं करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इन्फिनेटिव या जिरंड से वाक्य शुरू हो तो सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट नियम है भैया, बहुत ही इंपॉर्टेंट, आ भी सकता है इस बार तमाम परीक्षाओं में, ध्यान रखिएगा। टू वॉक इज हेल्दी, मैंने कहा इन्फिनेटिव या जिरंड, याद रखिएगा मेरी बात, अगर इन्फिनेटिव या जिरंड सब्जेक्ट की तरह काम करे तो उसके साथ सदैव सिंगुलर, प्लूरल के बारे में सोचना नहीं। इन्फिनेटिव क्या होता है, अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, याद रखना, अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले टू लगा दिया जाए, क्या लगा दिया जाए, टू, तो ये इन्फिनेटिव होता है। और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ध्यान रखना, अगर वर्ब की I N G form को यूज किया जाए सब्जेक्ट के रूप में, किसकी तरह, I N G form को यूज किया जाए सब्जेक्ट के रूप में, जैसे वॉकिंग, तो इसे जिरंड कहते हैं। ये जिरंड है और टू वॉक क्या है, इन्फिनेटिव है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले टू लगाओगे इन्फिनेटिव, और वर्ब की I N G form अगर सब्जेक्ट के तौर पर यूज हो रही है तो जिरंड है। तो जैसे टू वॉक इज हेल्दी, अब टू वॉक आर हेल्दी कर देंगे तो गलत हो जाएगा, चूंकि इन्फिनेटिव के साथ सदैव सिंगुलर यूज करना है। Walking is good exercise, walking is good exercise, टहलना क्या है, एक अच्छा व्यायाम है। तो वॉकिंग में देखिए I N G form का यूज हुआ है और ये नाउन की तरह प्रयोग हुआ है, सब्जेक्ट की तरह प्रयोग हुआ है, तो ये फिर क्या हो गया, जिरंड। और जिरंड के साथ सदैव सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करोगे, इसका प्रयोग आप करोगे। तो जिरंड हो या इन्फिनेटिव, इसके साथ आप सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे। ओके, चलिए अगले रूल की ओर बढ़ते हैं हम लोग, ध्यान से देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, एक बार अच्छे से डिस्कस आप कर लेंगे तो आपको कुछ भी नहीं भूलेगा, सब कुछ याद रहेगा। आइए रूल्स को देखते हैं। यदि एडजेक्टिव का प्रयोग नाउन की भांति हो, तो ध्यान से समझिएगा, यदि एडजेक्टिव का प्रयोग किसकी भांति हो, यदि एडजेक्टिव का प्रयोग नाउन की भांति हो, ध्यान दीजिएगा एक सेकेंड, ओके। यदि एडजेक्टिव का प्रयोग नाउन की भांति हो और वह बहुत से व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए कर्ता का काम करे तो वर्ब प्लूरल होता है। याद रखना, एडजेक्टिव, एडजेक्टिव मतलब जो विशेषता बताता है, उसका प्रयोग किसकी तरह होने लगे, नाउन की तरह होने लगे। मतलब वो एडजेक्टिव तो वर्ड तो एडजेक्टिव है, लेकिन उसका प्रयोग किस सेंस में किया जाएगा, नाउन के सेंस में, और वो अपने अंदर कई सारी चीज़ों को समाहित करेगा, प्लूरल फॉर्म का सेंस देगा, तो उसके साथ हमेशा प्लूरल वर्ब लगाइएगा। जैसे the rich, the rich, rich वैसे तो व्यक्ति की अमीरी को दर्शाता है, ये एडजेक्टिव है। जैसे he is a rich man, तो मैन का एडजेक्टिव रिच है, लेकिन उसी रिच को अगर नाउन की तरह प्रयोग कर दे, एडजेक्टिव की तरह ना करें, जैसे द रिच, इस द रिच का मतलब है अमीर व्यक्ति, बहुत सारे अमीर व्यक्ति, the rich, the rich means बहुत सारे अमीर व्यक्ति। तो मैंने क्या कहा कि अगर है तो रिच एक्चुअली में क्या, एक्चुअली में एडजेक्टिव है, लेकिन प्रयोग किसकी तरह किया जा रहा है, नाउन की तरह किया जा रहा है, तो इसके साथ सदैव प्लूरल वर्ब लगेगा। क्या लगेगा, प्लूरल। जैसे द पुअर, वैसे तो जैसे he is a poor man, तो मैन का एडजेक्टिव तो पुअर है, एडजेक्टिव विशेषता बताने के लिए आया है, लेकिन यहाँ पर पुअर को नाउन की तरह प्रयोग किया जा रहा है कि बहुत सारे गरीब लोग, तो इनके साथ आप प्लूरल वर्ब का प्रयोग करेंगे, आर का प्रयोग करेंगे। ध्यान दीजिएगा इस बात को। चलिए अगले रूल को देखते हैं हम लोग। Many a oblique an तथा मोर देन वन के साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। ये वर्ड याद रखिए, पूछे जाते हैं एग्जाम में। कभी भी मेनी अ आ जाए, मेनी एन आ जाए, मोर देन आ जाए, तो ये सब वर्ड आते हैं तो इसके साथ सदैव सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करोगे। जैसे many a man was killed, न कि वर किल्ड बल्कि was killed. More than one boy was killed, were killed नहीं, ये वर्ड याद रखिएगा, मोर देन वन और मेनी अ ऑब्लिक एन अगर ये दिखता है तो इसके साथ सदैव सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे। आइए अगले नियम की ओर बढ़ते हैं। यदि वाक्य में भिन्न भिन्न पर्सन एक वचन में आए तो, यदि वाक्य में भिन्न भिन्न पर्सन एक वचन में आए तो सबसे पहले सेकंड पर्सन, उसके बाद थर्ड पर्सन तथा अंत में फर्स्ट पर्सन। याद रखिएगा, एक ही वाक्य में अगर कई सारे person, first person, second person, third person, आप सब जानते हैं कि फर्स्ट पर्सन क्या है तो आई वी, आई वी क्या है, फर्स्ट पर्सन। सेकंड पर्सन की बात करेंगे तो यू, बाकी जितना बचा सब थर्ड पर्सन है बच्चों, जैसे ही, शी, इट, ये सब क्या है, ये सब क्या है, थर्ड पर्सन है। दे, ये सब क्या है, थर्ड पर्सन। ये first person, second person, third person. तो ये अगर पर्सन्स कई तरह के एक ही वाक्य में आए तो इनका ऑर्डर क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले सेकंड पर्सन लिखा जाएगा, उसके बाद थर्ड पर्सन लिखा जाएगा और अंत में फर्स्ट पर्सन लिखा जाएगा। ये ऑर्डर मत बना दीजिएगा पहले फर्स्ट तब सेकंड तब थर्ड, बल्कि इसका ऑर्डर कुछ यूँ है बच्चों, पहले सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन और फिर फर्स्ट, फर्स्ट पर्सन हम लोग लिखते हैं। जैसे देखिए, you, he and I were playing in the field, मैंने सेकंड पर्सन यू को पहले लिखा है, फिर थर्ड पर्सन ही को लिखा है, फिर फर्स्ट पर्सन आई को लिखा है। तो you, he and I were playing in the field. अगर आप इसका ऑर्डर मिस करते हैं, ही पहले यूज कर देते हैं, यू बाद में, या आई पहले यूज कर देते हैं, तो इस प्रकार से आपका वाक्य गलत माना जाएगा ग्रामेटिकली। आइए दूसरे वाक्य को समझते हैं। ऑर्डर याद रखिएगा, second person, third person, first person. You and I are going to school, ये भी वाक्य सही है। कैसे मैं समझाता हूँ। मैंने कहा सबसे पहले यदि वाक्य में सेकंड पर्सन है तो उसे यूज करना चाहिए, तो you second person है। उसके बाद मेरा ऑर्डर कहता है थर्ड पर्सन, लेकिन वाक्य में थर्ड पर्सन है ही नहीं है। जब नहीं है तो फिर उसके बाद किसका नंबर आता है, फर्स्ट पर्सन का। तो सेकंड के बाद हम किसका यूज कर देंगे, अगर थर्ड पर्सन अवेलेबल नहीं है तो फर्स्ट पर्सन का, वो मैंने किया है। यू के बाद किसका, आई का प्रयोग किया है, तो ये वाक्य भी क्या हो जाएगा, सही। चलिए एक और वाक्य देखते हैं। He and I were singing together, he and I were singing together. यहाँ पर देखिए मैंने थर्ड पर्सन और फर्स्ट पर्सन, चूंकि नियम तो ये है कि पहले सेकंड पर्सन अगर हो वाक्य में तो सेकंड पर्सन कहीं है नहीं तो उसको पहले नहीं लिख सकते हैं। फिर उस सेकंड के बाद किसका नंबर है बच्चा, ये सीरीज याद रखना, थर्ड पर्सन का, तो थर्ड पर्सन ही मैंने यूज किया है। और थर्ड पर्सन के बाद किसका नंबर है, फर्स्ट पर्सन का, तो देखिए मैंने किसका यूज किया, फर्स्ट पर्सन का। ये बात याद रखिएगा, रखिएगा कि second person, third person, first person, यही हमारी सीरीज है अगर कई तरह के पर्सन एक साथ वाक्य में आते हैं तो। चलिए अगले नियम की ओर बढ़ते हैं। बहुत सीरियसली समझते रहिएगा, एक एक बात क्लियर हो जाएगी आज आपके सामने।
यदि वाक्य बहुवचन मतलब प्लूरल नंबर में है तो स्थिति थोड़ी सी भिन्न होगी। अभी तक मैं याद रखिएगा जरा सा, यदि वाक्य किसमें हो, बहुवचन में है तो स्थिति थोड़ी क्या होगी, भिन्न होगी। बहुवचन में है तो जरा देखिएगा, मतलब जो सब्जेक्ट्स आपके यूज हो रहे हैं कैसे हैं भाई, जो सब्जेक्ट आपके यूज हो रहे हैं वो प्लूरल हो, सिंगुलर ना हो लास्ट में, कम से कम इतना बात तो ध्यान रखिएगा। यहाँ पर अभी जितने आप देख रहे थे आई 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 सब सिंगुलर सेंस में यूज किए गए थे, चूंकि आई को पास्ट टेंस में हम लोग किस सेंस में यूज करते हैं बच्चों, सदैव सिंगुलर सेंस में यूज करते हैं। तो ये देखिए अभी इसके ऊपर वाक्य में आपने देखा था, यहाँ भी आई, यहाँ भी आई, देख रहे हैं, यहाँ भी आई, हर जगह ये सिंगुलर फॉर्म वाला नाउन यूज हुआ था, सॉरी प्रोनाउन यूज हुआ था। अभी आपसे मैं बात कर रहा हूँ यदि वाक्य में बहुवचन हो, बहुवचन प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट आपको देखने को मिले, जैसे देखिए यहाँ भी दे आया है, यहाँ भी दे आया है, तो ये प्लूरल है, ये क्या है, प्लूरल है। तो ये जो प्लूरल आपको सब्जेक्ट देखने को मिलेगा, प्रोनाउन देखने को मिलेगा, तो स्थिति थोड़ी भिन्न हो जाएगी ऑर्डर की। ऑर्डर की स्थिति क्या हो जाएगी, थोड़ी भिन्न हो जाएगी। हम लोग पहले फर्स्ट पर्सन यूज करेंगे, तब सेकंड पर्सन, तब थर्ड पर्सन। यहाँ पर ऑर्डर कैसा होगा, पहले फर्स्ट जैसे नियम से होता है फर्स्ट पर्सन, फिर आप सेकंड पर्सन यूज करेंगे और सेकंड पर्सन के बाद फिर आप क्या यूज करेंगे, थर्ड पर्सन का प्रयोग करेंगे। ये ऑर्डर प्लूरल में बिल्कुल एग्जैक्टली सिंपल होता है, first person, second person, third person. यहाँ पर देखिए we, you and they must attend the class, मतलब we first person, you second person and they third person. First second third person का ऑर्डर होना चाहिए। इसी प्रकार आप दूसरे एग्जाम्पल को देख सकते हैं, अगर फर्स्ट पर्सन नहीं अवेलेबल है तो फिर सेकंड पर्सन को पहले यूज करेंगे, फिर उसके बाद जो थर्ड पर्सन आया उसको यूज करेंगे। तो आप बात समझ गए होंगे, ये सब्जेक्ट सिंगुलर आ रहा है और सिंगुलर का सेंस, सिंगुलर सब्जेक्ट यूज हुआ है, प्रोनाउन यूज हुआ है, तो याद रखिएगा वहाँ ऑर्डर कैसा होगा, सेकेंड थर्ड फर्स्ट। और लेकिन अगर प्लूरल नंबर के सब्जेक्ट या प्रोनाउन यूज किए गए हैं तो आप समझिएगा वहाँ पर ऑर्डर बिल्कुल जनरल होता है, first person, second person, third person. आइए अगले रूल की ओर बढ़ते हैं। अगला रूल क्या कहता है कि इट से दूरी, समय, मौसम और अन्य प्राकृतिक घटनाओं का क्या होता है, बोध होता है। याद रखिएगा इट का प्रयोग कहाँ कहाँ कर सकते हैं, दूरी प्रदर्शित करने में, समय प्रदर्शित करने में, मौसम प्रदर्शित करने में। आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। It is fifteen miles to Agra. It का प्रयोग कहाँ पर हुआ है, चूंकि यहाँ डिस्टेंस की बात की गई है, दूरी की बात की गई है, तो आप इसका प्रयोग उचित मानेंगे। इट इज़ मॉर्निंग, ये भी आपका क्या है, समय बता रहा है, समय का प्रयोग हो रहा है, देख रहे हैं आप, ये तो समय, तो मॉर्निंग क्या है, समय है, इसके साथ भी हम इट का प्रयोग करते हैं। जैसे इट इज़ रेनिंग, मौसम है, क्या है, मौसम की बरसात हो रही है, तब भी इट का प्रयोग हम लोग कर सकते हैं। अब आप समझ गए होंगे इट का प्रयोग दूरी, समय, मौसम या अन्य प्राकृतिक घटनाओं को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। आइए अगले रूल की ओर बढ़ते हैं। यदि वाक्य का सब्जेक्ट, यदि वाक्य का सब्जेक्ट ईच, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट नियम ये भी आ गया, each, every, one, either, neither हो तो सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है। याद रखिएगा each, every, one, either, neither हो तो सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है। जैसे every one of them has a blanket, मैंने किसका प्रयोग किया है, हैज़ का, चूंकि यहाँ पर एवरी का प्रयोग हुआ है, एवरी दिखे तो हैज़ लगाइएगा। Each of them has gone, यहाँ पर ईच आ गया तो अभी हम लोग क्या लगाएंगे भाई, सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे हैज़। तो every ही, ईच, ईदर, नीदर, इन सब का प्रयोग होने पर हम लोग क्या करते हैं, सदैव ही सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करते हैं। आइए अगले रूल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। ध्यान से देखते रहिए, एक एक बातें क्लियर हो जाएंगी। कुछ और महत्वपूर्ण नियम है जिसे हम लोग देखेंगे साथ में। यदि ईच का प्रयोग, यदि ईच का प्रयोग प्लूरल नाउन, अभी तक ईच देख रहे थे सिंगुलर के लिए प्रयोग किया जाता था और उसके साथ सिंगुलर वर्ब आती थी। यदि ईच का प्रयोग प्लूरल नाउन या प्रोनाउन के बाद हो तो वर्ब प्लूरल हो जाता है। याद रखिएगा मैं क्या कह रहा हूँ, इसको समझिएगा। वैसे तो ईच एवरी आएगा तो आप सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग करेंगे, लेकिन अगर ईच एवरी इन सब का प्रयोग प्लूरल नाउन के बाद हो या प्लूरल प्रोनाउन के बाद हो तो आप हमेशा प्लूरल वर्ब लगाएंगे। ईच शुरू में नहीं आएगा, वो किसी न किसी प्लूरल प्रोनाउन के बाद आएगा या तो प्लूरल नाउन के बाद आएगा। जैसे we each, अब ये वी क्या है, प्लूरल प्रोनाउन है, प्लूरल प्रोनाउन है, इसके बाद ईच आया है तो हम लोग फिर क्या करेंगे, प्लूरल वर्ब का प्रयोग करेंगे। देखो मैंने यहाँ विशेष नहीं लिखा है बल्कि विश लिखा है। क्या लिखा, विश। चूंकि आप जानते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में एस या ई एस केवल सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ लगाया जाता है, प्लूरल वर्ब को ज्यों का त्यों लिख देते हैं। तो विश को देखो मैंने ज्यों का त्यों लिख दिया, इसमें एस या ई एस नहीं ऐड किया, जबकि नियम तो ये है कि ईच और एवरी ईदर नीदर आने पर हम लोग सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करते हैं। लेकिन याद रखिएगा अगर उसके पहले कोई प्लूरल प्रोनाउन आया है या प्लूरल नाउन आया है तब उसके साथ हम लोग प्लूरल वर्ब का ही प्रयोग करते हैं। बात समझ गए होंगे। वही बात है यहाँ पर अगले नियम में भी आप देख सकते हैं कि one, every one, any one, none, ये थोड़ी स्पेलिंग यहाँ मिस्टेक है, none, someone, nobody and, ध्यान से देखिएगा, and some, somebody, okay, somebody. अगर ये सारे शब्द आते हैं, वेरी सिंपल, आप इनके बारे में वैसे भी जानते हैं कि one, every one, any one, someone, nobody and somebody आता है तो इसके साथ आप सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग करते हैं। जैसे एवरी वन नोज दिस, तो नोज लिखा गया है ना, K N O W S, knows. मैंने नो नहीं लिखा है चूंकि knows S E I S form है जो कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यूज होता है। नो वन नोज दिस, यहाँ पर भी मैंने नोज वर्ड का यूज किया है, ना कि नो का, जो ये दर्शाता है कि every one, no one, none, someone, nobody, अगर ये सब आता है तो इसके साथ हम लोग सिंगुलर वर्ब का प्रयोग बच्चों करते हैं। आइए अगले नियम की ओर बढ़ते हैं। अगला रूल क्या कहता है, फॉर्मर, लैटर, फॉलोइंग, अंडरसाइंड का प्रयोग एस लगाकर नहीं किया जाता है। याद रखिएगा इनके साथ आप एस नहीं लगा सकते। ये बहुत ही सिंपल तरीका है समझने का कि फॉर्मर वर्ड जो है ये फार्मर नहीं है, ये फॉर्मर है। फॉर्मर मतलब जो पूर्व या पहले किसी पद पर रह चुके हैं, उनके पहले हम लोग फॉर्मर, मतलब जो बीत चुका है वर्तमान में नहीं है, उसके लिए हम लोग यूज करते हैं फॉर्मर। लेटर, फॉलोइंग, अंडरसाइंड, ये सारे वर्ड ऐसे हैं जिनके साथ एस नहीं लगाया जा सकता। जैसे करेक्ट द फॉलोइंग, अब आप फॉलोइंग्स नहीं लिख सकते हैं, अगर आप फॉलोइंग्स लिखते हैं तो गलत हो जाएगा, क्योंकि फॉलोइंग के साथ इसका प्रयोग नहीं किया जाता। अगले नियम को देखते हैं। यदि सब्जेक्ट का सब्जेक्ट कोई रिलेटिव प्रोनाउन हो तो याद रखिएगा सब्जेक्ट क्या होगा, यदि कोई रिलेटिव प्रोनाउन होगा तो ध्यान दीजिएगा, सब्जेक्ट क्या होगा, यदि कोई रिलेटिव प्रोनाउन होगा तो वर्ब उसके एंटीसीडेंट के अनुसार होता है, एंटीसीडेंट के अनुसार होता है। बहुत ध्यान से देखिएगा, अभी आप समझ जाएंगे। जो आप रिलेटिव प्रोनाउन यूज करेंगे उसका प्रयोग जो सब्जेक्ट यूज हुआ है उसी के आधार पर आप करेंगे। जैसे देखिए द मैन, जरा देखिएगा ध्यान से, ये द मैन है, ये देखिए ये सिंगुलर है, प्लूरल तो है नहीं, प्लूरल होता तो मैन यूज होता। तो इसके सब बाद हमने देखो हु का यूज किया है जो कि आपका रिलेटिव प्रोनाउन है, और इसके बाद मैंने इसका प्रयोग किया है, देख लीजिए। इसका प्रयोग क्यों किया, क्योंकि मैन हमारा कैसा है, सिंगुलर। लेकिन वहीं पर अगर द मैन लिख दिया मैंने, अब ये प्लूरल हो चुका है, तब हु के बाद मैं किसका प्रयोग कर रहा हूँ, आर का प्रयोग कर रहा हूँ। इसका मतलब जो रिलेटिव प्रोनाउन है उसके पहले जो सब्जेक्ट है अगर वो सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर होगी, अगर वो प्लूरल है तो वर्ब कैसी होगी, प्लूरल। वेरी सिंपल। बढ़ते हैं अगले नियम की ओर। किसी भी प्रोनाउन का पर्सन, नंबर तथा जेंडर अपने पूर्ववर्ती नाउन के अनुसार होता है। किसी प्रोनाउन का पर्सन, नंबर या जेंडर अपने पूर्ववर्ती नाउन के अनुसार होता है। ये सारे नियम तो आप यूं ही समझ चुके हैं, पहले भी यूज करते हैं टेंसेज में हमारे साथ। जैसे ही है, अब उसका पॉसेसिव केस क्या होता है, हिज. आप ही के साथ योर का प्रयोग थोड़ी कर देंगे। दे है तो उसका पॉसेसिव केस क्या होता है, देयर. अगर शी होता तो उसका क्या होता, हर। अगर यू है तो उसका क्या होता, योर. तीन आप जानते हैं केसेस होते हैं, नॉमिनेटिव, ऑब्जेक्टिव एंड पॉसेसिव। तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही आप उसका ऑब्जेक्टिव केस भी यूज करते हैं और उसका पॉसेसिव केस भी यूज करते हैं। तो ही का पॉसेसिव केस क्या है, हिज है। दे का पॉसेसिव केस क्या है बच्चों, देयर है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। ईच अदर का प्रयोग दो के लिए होता है। ये कई पॉइंट वाइज चीज़ें हैं जो आपको जानना चाहिए। ईच अदर का प्रयोग आप तभी कर सकते हैं जब ये दो लोगों के लिए किया जा रहा हो। जैसे राम एंड श्याम दो लोग हैं, तब आप इसके साथ ईच अदर लगा सकते हैं। Ram and Shyam love each other, Ram और श्याम एक दूसरे को प्यार करते हैं। तो राम और श्याम दो लोग थे तो लव ईच अदर आपने लिखा है। लेकिन वन एन अदर एक वर्ड होता है, वन एन अदर बहुत प्रयोग होता है बच्चों, जब दो से अधिक व्यक्तियों के लिए प्रयोग किया जाएगा इसे तो याद रखिएगा फिर आप ईच अदर नहीं कर सकते। दो से अधिक लोग हैं तो क्या फिर ईच अदर का प्रयोग नहीं कर सकते, आप किसका प्रयोग करेंगे, वन एन अदर का प्रयोग करेंगे। जैसे राम श्याम एंड मोहन, क्या राम श्याम एंड मोहन।
लव वन अनदर, वो क्या करते हैं, एक दूसरे को प्यार करते हैं। Ram Shyam and Mohan love one another, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, Ram Shyam and Mohan love one another. अब यहाँ पर दो लोग तो है नहीं, अगर राम और श्याम होते तो हम ईच अदर का प्रयोग करते, लेकिन अब मोहन भी आ गए, दो से अधिक लोग हो गए, तो भैया फिर आप ईच अदर का प्रयोग नहीं कर सकते, आप किसका प्रयोग करेंगे, वन अनदर का प्रयोग करेंगे, ठीक। एक और देख लेते हैं रूल इसमें, रिलेटिव प्रोनाउन हु मनुष्यों के लिए प्रयोग में लाया जाता है। आप जानते हैं कुछ है रिलेटिव प्रोनाउंस, जैसे हु तो ये जीवित या मनुष्यों के लिए प्रयोग में लाया जाता है खासतौर पर, विच है निर्जीव वस्तुओं के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अब आप समझ रहे हैं मेरी बात। इसी तरह के बहुत सारे रिलेटिव प्रोनाउंस मैं डिस्कस भी करूंगा आगे। फिलहाल मैं हु की बात कर रहा हूँ, तो हु का प्रयोग कहाँ किया जाएगा, मनुष्यों के लिए, लिविंग आर्टिकल्स जो भी होंगे, लिविंग, कुल मिलाकर के लिविंग थिंग्स के लिए हम इसका प्रयोग करेंगे। जैसे the boy who is sitting with me, बात किसकी हो रही, बॉय की। किसकी हो रही, बॉय, मनुष्य है ना, उसके साथ हम किसका यूज करेंगे, हु का। विच नहीं कर सकते, the boy which is sitting with me, बहुत ही गलत वाक्य माना जाएगा। तो आप अगर बॉय की बात कर रहे हैं, मनुष्य की बात कर रहे हैं, तो उसके लिए जो रिलेटिव प्रोनाउन यूज करेंगे वो किसका प्रयोग करेंगे, हमेशा यू हु का, याद रखिएगा, हमेशा किसका, हु का। चलिए अगले नियम, अगले नियम की ओर हम लोग बढ़ते हैं, ध्यान से देखते रहिए, सब कवर हो जाएगा अभी। तो वहीं पर अगर बात हम लोग करेंगे, जैसे अभी बात हम कर रहे थे, अगले नियम की ओर बढ़ने से पहले हम लोग थोड़ा देख लेते हैं एक बात को। अगर आप निर्जीव चीज़ों के लिए प्रयोग करना चाहते हैं, जैसे कैमरा है, बैग है, पर्स है, तो उसके लिए आप फिर किसका यूज करेंगे, विच का यूज करते हैं। ये बात यहाँ पर होनी चाहिए थी, मैंने आपके सामने ये रख दिया है, ध्यान से देखिएगा। आप विच का प्रयोग किसके साथ करेंगे, नॉन लिविंग थिंग्स के साथ करेंगे। किसके साथ करेंगे, नॉन लिविंग थिंग्स के साथ करेंगे, याद रखिएगा, जो निर्जीव वस्तुएं हैं उसके साथ करेंगे। हु का प्रयोग मनुष्यों के लिए करेंगे। और अगर प्लेस आ गया बच्चों, क्या आ गया, ये बात नोट कर लीजिएगा, यहाँ पर मेंशन नहीं लेकिन मैं बता दे रहा हूँ, विच का प्रयोग आप निर्जीव, विच प्रोनाउन का प्रयोग, इस रिलेटिव प्रोनाउन का प्रयोग तब आप करेंगे जब निर्जीव वस्तुओं को डिस्कस करेंगे। जैसे the camera which is very cheap, तो कैमरा है, this is the camera which is very cheap, ये ऐसा कैमरा है जो बहुत क्या है, सस्ता है। तो विच का प्रयोग मैंने किस लिए किया है बच्चा, विच का प्रयोग हमने इस बात को प्रदर्शित करने के लिए किया है कि वो वस्तु क्या है, निर्जीव है, तभी आप विच लगाएंगे। मनुष्य की बात करेंगे तो हु लगाएंगे। वहीं पर अगर प्लेस, स्थान की बात करेंगे तो क्या लगाएंगे, वेयर लगाएंगे। ये बात नोटिस करिएगा, अगर स्थान की बात चल रही है तो क्या लगाओगे, where. This is the place where I वो, वेयर I was born, ये वही जगह है जहाँ मैं पैदा हुआ था। तो जगह दिखाने के लिए वेयर का यूज करोगे, निर्जीव वस्तुओं को दिखाने के लिए विच का प्रयोग करोगे, मनुष्यों के लिए किसका प्रयोग करोगे बच्चों, हु का। ध्यान रखना, पॉइंट नोट करिएगा एकदम। आगे बढ़ते हैं, अब अगले नियम की ओर हम लोग बढ़ते हैं। आइए, अगला नियम क्या कहता है? पॉजिटिव डिग्री में किसी व्यक्ति वस्तु का गुण या अवगुण बताया जाता है। बहुत सिंपल सी बात है, आप जानते हैं एडजेक्टिव करता क्या है, किसी वस्तु के गुण या अवगुण को प्रदर्शित करता है। तो गुण या अवगुण को प्रदर्शित करता है। पॉजिटिव डिग्री में तो न वहाँ कोई तुलना आपको दिखेगी, न श्रेष्ठता कोई बताई जाएगी, वहाँ केवल और केवल विशेषता बताएगा, गुण बताएगा। जैसे Ram is a good boy, तो गुड क्या है? पॉजिटिव डिग्री का एडजेक्टिव है। कैसा है? पॉजिटिव डिग्री का, वो केवल विशेषता बताएगा। Sita is beautiful women, Sita is beautiful women, Sita एक सुंदर महिला है, तो महिला की विशेषता क्या है कि वो सुंदर है। यहाँ पर भी ब्यूटीफुल एक पॉजिटिव डिग्री का एडजेक्टिव है। लेकिन कंपैरेटिव डिग्री में चीज़ें भिन्न हैं, आइए उसे देखते हैं। कंपैरेटिव डिग्री में किन्हीं दो व्यक्तियों वस्तुओं में गुण या दोष की तुलना की जाती है, ध्यान रखिएगा। जब अभी तक पॉजिटिव डिग्री था तो कोई तुलना नहीं थी, कोई बात नहीं थी, केवल गुण और विशेषताओं को व्याख्यायित करता था, बताता था। लेकिन अगर बात हो रही बच्चों किसकी, कंपैरेटिव डिग्री की, तो कंपैरेटिव डिग्री में तुलना किया जाएगा, चाहे गुण हो चाहे दोष, तब तुलना किया जाएगा तो कम से कम दो वस्तुएँ या व्यक्ति तो होने चाहिए तुलना करने के लिए। जैसे देखिए राम और यहाँ पर क्या श्याम, दोनों में तुलना हो रही है, तो तुलना करने के लिए जो एडजेक्टिव आएगा वो कभी भी पॉजिटिव डिग्री का नहीं होता बच्चों, वो हमेशा कंपेरेटिव डिग्री का होता है। जैसे Ram is better than Shyam, जैसे Ram is better than Shyam, Ram और श्याम के बीच में तुलना हो रही तो मैं कंपैरेटिव डिग्री का यूज करूंगा, मैं बेटर का। अब यहाँ पर Ram is good than Shyam कर दोगे तो बहुत ही गलत वाक्य माना जाएगा, चूंकि वो पॉजिटिव डिग्री का एडजेक्टिव है और आप यहाँ तुलना कर रहे हैं तो आपको कंपैरेटिव डिग्री का एडजेक्टिव लगाना है। Sita is more beautiful than Kamla, okay. अब यहाँ पर भी तुलना सीता और कमला के बीच हो रही है, इसीलिए केवल ब्यूटीफुल से काम नहीं बनेगा, ब्यूटीफुल की कंपैरेटिव डिग्री लगाएंगे, मोर ब्यूटीफुल, ओके। कुछ इसमें एक्सेप्शनल पॉइंट्स है जो जानना जरूरी है, आइए उसे भी डिस्कस कर लेते हैं। नोट में मैंने उसे आपके सामने डिस्कस किया है। जैसे junior, senior, superior, inferior, prefer, ये कुछ ऐसे शब्द हैं जिनके बाद then नहीं आता है। याद रखिए वैसे तो कंपैरेटिव डिग्री में जनरली आप then लगाते हैं, जैसे देखिए बेटर के बाद then, क्योंकि ये कंपैरेटिव डिग्री है, और जैसे मोर ब्यूटीफुल के बाद भी क्या then, चूंकि ये कंपैरेटिव डिग्री है। लेकिन कुछ कंपैरेटिव डिग्री के वर्ड हैं जिनके बाद then नहीं आता, टू आता है, जैसे junior, senior, I O R last में जिसमें आ रहा है, ई आर या आई ओ आर, तो ऐसे एडजेक्टिव के बाद हम लोग टू का प्रयोग करते हैं, ना कि then का। जैसे ही सीनियर then you कर दोगे तो गलत वाक्य माना जाएगा, he senior to you, she is junior to you, तो टू का प्रयोग करते हैं किसके साथ, junior, senior, superior, inferior, prefer, ऐसे अगर शब्द आते तो इनके बाद then का प्रयोग बिल्कुल मत करिएगा। आइए अगले रूल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। सुपरलेटिव डिग्री में किसी व्यक्ति वस्तु के गुण की तुलना उस वर्ग, याद रखिएगा उस वर्ग या श्रेणी के समस्त व्यक्तियों या वस्तुओं से की जाती है, मतलब सर्वश्रेष्ठता दिखाई जाए। क्या किया जाएगा इसमें, सर्वश्रेष्ठता, याद रखिएगा, मतलब सबसे सर्वश्रेष्ठ जो होगा ये दिखाई जाएगी। इसमें क्या सर्वश्रेष्ठता दिखाई जाएगी, किसमें? सुपरलेटिव डिग्री में। कंपैरिजन जो होगा तो सबसे होगा कि सबसे ऊंचा, सबसे ऊपर, सबसे बुद्धिमान, सबसे अच्छा, सबसे महान, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। मतलब इसमें सुपीरियॉरिटी कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगी। जैसे मुंबई इज़ द बिगेस्ट, अब यहाँ द बिगर कर दोगे तो बेकार है, क्योंकि Mumbai is the biggest city in India, सबसे बड़ा शहर है मुंबई क्या, भारत का। तो सबसे, तो तुलना में क्या, सबसे तुलना की जा रही है इसकी, कोई पर्टिकुलरली एक या दो से नहीं, सबसे। He is the wisest boy in the class, पूरी क्लास से तुलना हो रही है कि वो सबसे क्या है, बुद्धिमान है। तो सुपरलेटिव डिग्री जैसे बिगेस्ट, वाइजेस्ट, क्लेवरेस्ट, इन सब का प्रयोग तभी आप कर सकते हैं जब आप तुलना में सर्वश्रेष्ठ उसे दिखाएं। और याद रखिएगा जितनी कंपेयर सुपरलेटिव डिग्री होती है बच्चों, सुपरलेटिव डिग्री के पहले द का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है सुपरलेटिव डिग्री से पहले? द का। याद रखिएगा इस बार बात को। चलिए अगले नियम की ओर बढ़ते हैं। ये तो बड़ा ही महत्वपूर्ण नियम आ गया, ओल्ड, ओल्डर, ओल्डेस्ट का बहुत बार पूछा जाता है परीक्षाओं में बच्चों, तो बहुत सीरियसली इसे समझने का प्रयास करिएगा। ओल्ड, ओल्डर, ओल्डेस्ट का प्रयोग व्यक्तियों तथा वस्तुओं के लिए किया जाता है, बात बिल्कुल सही है कि ओल्ड, ओल्डर या ओल्डेस्ट का प्रयोग आप किसके लिए करोगे? व्यक्तियों के लिए करोगे या वस्तुओं के लिए करोगे। जैसे Ram is an old man, आपने ओल्ड का प्रयोग किसके लिए किया? व्यक्ति के लिए किया। Sita is older than Renu, तुलना किया जा रहा है तो दैन तो लगेगा ही, और ओल्डर का प्रयोग भी कैसे, देखो व्यक्तियों के लिए किया गया है। ओल्ड ये बहुत कंफ्यूजन भरा पॉइंट है जो आपके सामने मैं यहाँ रख रहा हूँ, एक साथ ध्यान से देखिएगा। ओल्ड, ओल्डर, ओल्डेस्ट का प्रयोग तो आप कर रहे हैं भिन्न भिन्न प्रकार की वस्तुओं या व्यक्तियों के साथ, लेकिन ध्यान रखिएगा जब ओल्ड, एल्डर और एल्डेस्ट का प्रयोग होगा तो ये एक ही परिवार के सदस्यों के लिए किया जाता है। ओल्डर का प्रयोग तो आप किसी से भी तुलना करने के लिए कर सकते हैं, वो आपके परिवार का हो या ना हो, लेकिन एल्डर का प्रयोग या एल्डेस्ट का प्रयोग तभी आप कर सकते हैं जो आपका, आपके ब्लड रिलेशन में आता हो। किसमें आता हो? ब्लड रिलेशन में आता हो। ध्यान दीजिएगा इस बात को। जैसे शी इज एन, यहाँ तो इसे कंपेरेटिवली हम लोग देख लेते हैं, जैसे she is an old lady, चलो ओल्ड का प्रयोग तो हम लोग किसी भी सेंस में कर सकते हैं, वो आपके परिवार का हो या ना हो, लेकिन ध्यान दीजिएगा एल्डर का प्रयोग आप तभी कर सकते हो जो आपके परिवार का हो। जैसे she is my elder sister, अब ये आपकी सिस्टर है तभी उसके साथ आप एल्डर लगा सकते हैं, आपके परिवार की है ना, आपकी बहन है तो आपके परिवार की है, इसलिए आप, आप उसके साथ एल्डर या एल्डेस्ट का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे she is my eldest sister या एल्डर सिस्टर, जो भी आप यूज करें, तो एल्डर या एल्डेस्ट का प्रयोग बच्चों तभी आप कर सकते हैं जब वो आपके परिवार का सदस्य हो, ब्लड रिलेशन में आता हो, जबकि ओल्ड, ओल्डर या ओल्डेस्ट के साथ ये नियम लागू नहीं होता है। आइए अंतिम कुछ नियमों की हम लोग व्याख्या फटाफट कर लेते हैं, तो आप एक अच्छे खासे नियमों को काफ़ी हद तक कवर कर लेंगे। चलिए, ये बड़ा ही महत्वपूर्ण नियम है, अ फ्यू का प्रयोग। ध्यान दीजिएगा किसका, अ फ्यू का प्रयोग सम के अर्थ में पॉजिटिव में होता है।
पॉजिटिव में सम के अर्थ में ध्यान दीजिएगा जरा सा, अ फ्यू का प्रयोग सम के अर्थ में पॉजिटिव में होता है। A few boys in my class can speak Hindi, positive sense होगा, बहुत कम बच्चे हैं। अ फ्यू का प्रयोग सम के लिए कि कुछ ऐसे बच्चे हैं जिन जो हमारी क्लास में हिंदी बोल सकते हैं, अच्छे से बोल सकते हैं। तो अ फ्यू को किस अर्थ में प्रयोग में लाओगे? कुछ के अर्थ में, सम के अर्थ में। लेकिन वहीं द फ्यू की बात होगी तो द फ्यू का प्रयोग थोड़ा किंतु सब, थोड़ा तो है लेकिन जितना है सब। जैसे ध्यान, ध्यान से देखिएगा, he gave her the few coins he had, he gave her the few coins he had, मतलब उसने वो सारे सिक्के दे दिए जितने उसके पास थे, थे तो थोड़े ही लेकिन जितने थे उसने पूरे के पूरे दे दिए। तो याद रखिएगा कि आप आ फ्यू और द फ्यू, वहीं पर फ्यू का जब आप प्रयोग करेंगे तो फ्यू का प्रयोग करते तो हैं लेकिन लगभग लगभग वो नकारात्मक सेंस में होता है, वो भी यहाँ डिस्कस नहीं है, मैं यहाँ आपको बता देता हूँ, ध्यान से देखिएगा कि फ्यू का प्रयोग आप कैसे कर लेते हैं। ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आ फ्यू का प्रयोग तो आपने देखा कि सम के अर्थ में करते हैं, अ फ्यू का प्रयोग आप कैसे करते हैं, सम के अर्थ में करते हैं। वहीं फ्यू का अर्थ मतलब जो फ्यू का प्रयोग आप करेंगे वो लिटिल की तरह किया जाता है, हार्डली एनी, इसका निगेटिव सेंस में यूज होता है। यहाँ मैं डिस्कस कर दे रहा हूँ, ध्यान से देख लीजिएगा, जो यहाँ मेंशन नहीं है मैं आपको बता देता हूँ। जरा एक सेकेंड इसको हटा देते हैं। अ फ्यू तो आपने देख लिया कि अ फ्यू का प्रयोग सम के अर्थ में करते हैं, कुछ के अर्थ में। द फ्यू का थोड़ा तो है लेकिन जितना है सब कुछ के अर्थ में करते हैं। जैसे he gave her the few coins he had, जितना उसके पास कॉइन था उसने सब आपको दे दिया है। वहीं अगर बात केवल फ्यू आ जाए बच्चों तो क्या करोगे, केवल फ्यू आ जाए, जो यहाँ डिस्कस नहीं हुआ है मैं थोड़ा डिस्कस कर देता हूँ। अगर केवल फ्यू आ जाता है तो इसका हमेशा ही निगेटिव सेंस में समझा जाता है। इसे किस सेंस में लिया जाता है, इसको निगेटिव सेंस में लिया जाता है। ध्यान दीजिएगा किस सेंस में, निगेटिव सेंस में इसका प्रयोग हम लोग करते हैं, मतलब बहुत थोड़ा न के बराबर। जैसे मान लीजिए he has few friends in the school, उसके पास फ्यू फ्रेंड्स मतलब न के बराबर मित्र हैं। तो फ्यू का प्रयोग हमेशा निगेटिव सेंस में करोगे। किस सेंस में बच्चों, फ्यू का प्रयोग हमेशा नेगेटिव सेंस में करोगे। वहीं अ फ्यू का प्रयोग सम के सेंस में करोगे। द फ्यू का प्रयोग थोड़ा लेकिन जितना है सब कुछ इस अर्थ में आप करेंगे। तो अब आप अ फ्यू, द फ्यू और फ्यू के बारे में तो बहुत अच्छे से समझ चुके होंगे। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ेंगे। यदि एक ही साथ बहुत से एडजेक्टिव का प्रयोग एक ही नाउन के लिए करना हो तो इनका प्रयोग नाउन के बाद किया जाता है। इनका प्रयोग किसके बाद किया जाता है? नाउन का प्रयोग, नाउन के बाद। यदि एक ही साथ बहुत से एडजेक्टिव का प्रयोग करना, एक ही साथ कई सारे एडजेक्टिव प्रयोग में लाए जाएंगे। जरा ध्यान से देखना कैसे। जैसे मैंने ले लिया अ मैन, ये नाउन है, उसके लिए यंग, स्ट्रॉन्ग और इंटेलिजेंट, तीनों का प्रयोग करना है ना। तो यदि एक ही साथ बहुत से एडजेक्टिव का प्रयोग एक ही नाउन के लिए करना हो तो इनका प्रयोग नाउन के बाद किया जाता है। वैसे अगर एक ही एडजेक्टिव लिखना होता, मान लो यंग लिखना होता, तो अ यंग मैन, मैन के पहले यंग का यूज कर देते। लेकिन अगर एक से अधिक बहुत सारे एडजेक्टिव हैं तो उनका प्रयोग नाउन के बाद करना चाहिए। तो यंग, स्ट्रॉन्ग, इंटेलिजेंट, ये सब कई सारे एडजेक्टिव हैं, तो इनका प्रयोग सदैव नाउन के बाद होगा। अकेले अगर एडजेक्टिव का प्रयोग करना है तो आप नाउन के पहले कर सकते हैं, लेकिन अगर एक से अधिक नाउन है, एक से अधिक एडजेक्टिव है तो नाउन के बाद इनका आप प्रयोग करेंगे। चलिए अगले रूल की ओर बढ़ते हैं। जब कोई एडजेक्टिव लिटिल के लिए प्रयोग किया जाता है, याद रखिए एडजेक्टिव लिटिल के लिए प्रयोग होता है तो उसे भी नाउन के बाद रखते, सॉरी यहाँ पर लिटिल नहीं टाइटल होना चाहिए, टाइटल ही लिखा गया है। ये क्या है? टाइटल है। क्या है? टाइटल, याद रखिए टाइटल। ये क्या है बच्चों? टाइटल है। टाइटल मतलब आप समझ रहे हैं शीर्षक या नाम। जब कोई एडजेक्टिव नाउन किसी टाइटल के लिए, किसी नाम के लिए प्रयोग किया जाए, एडजेक्टिव किसके लिए? नाम के लिए। होता नहीं जल्दी, नाम के लिए कोई एडजेक्टिव जल्दी में प्रयोग में नहीं लाया जाता। अगर वो लाया जाएगा तो नाउन के बाद रखा जाएगा। किसके बाद? नाउन के बाद। जैसे अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर नाम है, इसके बाद उसका एडजेक्टिव द ग्रेट लगाया गया है। जैसे अशोका नाम है, इसके बाद उसका एडजेक्टिव क्या लगाया गया है? द ग्रेट लगाया गया है। जैसे अकबर नाम है, उसके बाद क्या लगाया गया है? द ग्रेट लगाया गया है। अब मेरी बात आप समझ गए होंगे कि अलेक्जेंडर, अशोका, अकबर, ये सब क्या है? नाम। नाम के बाद बच्चों एडजेक्टिव अगर आप लगाएंगे, अगर कोई विशेषण का प्रयोग करते हैं तो वो नाम के बाद किया जाएगा, नाम के पहले नहीं। द ग्रेट अलेक्जेंडर नहीं, बल्कि Alexander the great, Ashoka the great, Akbar the great. Okay, चलिए तो ये सारे कुछ बिंदु हो गए। जरा सा कुछ एक बातें हैं जो मैं और डिस्कस कर देना चाहता हूँ आपके सामने, जिससे चीज़ें एकदम क्लियर कट हो जाए आपके सामने। हम लोगों ने आ, सम का यूज थोड़ा सा यहीं पर समझ लेते हैं, कुछ एक बातें और डिस्कस कर लेते हैं जो बड़ी ही महत्वपूर्ण है, तो आप यहाँ समझ जाएंगे कुछ एक बातें। चूँकि इस पूरे के पूरे वीडियो में, इस पूरे के पूरे सेशन में मैं चाहता हूँ कि पूरे के पूरे syntax में से साठ फीसदी चीज़ों को कवर किया जाए, बाकी बची चालीस फीसदी चीज़ों को अगली वीडियो में हम लोग देखेंगे। बाकी बची हुई जितनी चीज़ें होंगी उन्हें हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। जैसे हम लोगों ने फ्यू देखा था, चलिए वैसे ही हम लोग लिटिल के यूज को थोड़ा सा समझ लेते हैं। किसके यूज को समझ लेते हैं? लिटिल के यूज को समझ लेते हैं। जैसे कहीं पर भी अगर लिटिल लिखा हुआ आता है तो लिटिल का अर्थ भी बिल्कुल जैसे फ्यू का था कि निगेटिव सेंस में होगा, वैसे लिटिल का अर्थ भी क्या होता है, ये भी निगेटिव सेंस में होता है। ये भी किस सेंस में होता है? निगेटिव। देखिए फ्यू और लिटिल का प्रयोग लगभग एक ही सेंस में किया जाता है। वैसे फ्यू का प्रयोग ज़्यादातर हम काउंटेबल नाउन्स में करते हैं जिन्हें गिन लेते हैं, और लिटिल का प्रयोग हम ज़्यादातर अनकाउंटेबल नाउन में करते हैं, जिसे हम लोग गिन नहीं पाते हैं। बस इतना सा ही अंतर है, बाकी लिटिल और फ्यू के अर्थ में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, दोनों ही नेगेटिव सेंस में यूज किए जाते हैं। ठीक, जैसे there is a little hope of his success. अगर मान लीजिए मैं कहता हूँ there is a little hope, मैंने क्या बोला, लिटिल होप। अब लिटिल होप होना मतलब होप को मैंने पहले ही बता दिया, इतना कम कि लगभग निगेटिव के सेंस में, मतलब कोई आशा लगभग लगभग नहीं है। तो लिटिल का प्रयोग आप किस सेंस में करोगे, नेगेटिव। लेकिन याद रहे काउंटेबल के लिए नहीं, ज़्यादातर इसका उपयोग आप अनकाउंटेबल नाउन के साथ करते हैं। जैसे जो चीज़ नापी जाती है, जो चीज़ भावनाओं में होती है, इन सब चीज़ों के लिए किसका प्रयोग करते हैं हम लोग, लिटिल का प्रयोग करते हैं, जिन्हें गिन नहीं पाते अमूमन उनके साथ। वहीं पर अगर बात करें हम लोग अ लिटिल की बात करें तो अ लिटिल का अर्थ थोड़ा सा तो सम दो नॉट मच, मतलब अगर यहीं पर अ लिटिल हो जाएगा, ये लिटिल की बजाय क्या हो जाएगा बच्चों, अ लिटिल हो जाएगा, तो ये थोड़ा सा थोड़ा मीनिंग तो देने लगेगा, ज़्यादा तो नहीं लेकिन बहुत कम, न से थोड़ा ज़्यादा लेकिन ज़्यादा नहीं, न से लेकिन थोड़ा ज़्यादा। अ लिटिल आ गया तो इसका मतलब हो गया कि हाँ बहुत ज़्यादा तो नहीं लेकिन थोड़ा बहुत ये है, तो इसको हम सम के सेंस में लेने लगते हैं। किसके सेंस में लेने लगते हैं, सम के सेंस में हम लोग थोड़ा थोड़ा इसे लेने लगते हैं और इसको पॉजिटिव वे में हम लोग यूज करते हैं। अ लिटिल को कैसे यूज करते हैं, तो अ लिटिल को पॉजिटिव वे में यूज करते हैं, याद रखिएगा। इसे निगेटिव नहीं मानेंगे, लिटिल को मानेंगे, अ लिटिल को नहीं मानेंगे। फ्यू को निगेटिव सेंस में यूज करेंगे, अ फ्यू को नहीं करेंगे, उसको सम के सेंस में हम लोग यूज में लाते हैं, ये बात याद रखिएगा। जैसे a little knowledge is a dangerous thing, a little knowledge मतलब थोड़ा सा ज्ञान, ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा ज्ञान क्या होता है, बड़ा ही खतरनाक होता है, ये बात बिल्कुल हकीकत है। आइए अगर वैसे ही अ लिटिल के बाद अगर मैं बात करूं किसकी, द लिटिल की बात करूं, तो द लिटिल मतलब थोड़ा ही होता है लेकिन सब कुछ, जितना है सब कुछ, वो भी किसके प्रयोग करोगे, लिटिल का पूरा समूह ही प्रयोग किया जाता है बच्चों ज़्यादातर किसके लिए, तो ज़्यादातर ये अनकाउंटेबल नाउन के लिए ही प्रयोग किया जाता है। ज़्यादातर किसके लिए प्रयोग किया जाता है, जैसे आपने फ्यू को पढ़ा है बिल्कुल वैसे ही क्या है लिटिल भी है, लेकिन लिटिल को अनकाउंटेबल नाउन के लिए प्रयोग करोगे और फ्यू को किसको, किसके लिए करोगे, काउंटेबल नाउन के लिए। अगर बात मैं करता हूँ किसकी, द लिटिल की, किसकी बात करता हूँ, द लिटिल की, तो द लिटिल का केस तो आप समझ गए, थोड़ा किंतु सब, थोड़ा लेकिन सब कुछ, जितना है सब कुछ। जैसे द फ्यू था थोड़ा सा ही लेकिन सब कुछ, जितना बचा है सब कुछ, वैसे द लिटिल भी थोड़ा लेकिन सब कुछ, और इसका प्रयोग कहाँ करोगे, अनकाउंटेबल नाउन के साथ। जैसे ही गेव द मिल्क या the little milk he had, He gave the little milk he had. अब जितना उसके पास था थोड़ा सा ही दूध था, लेकिन जितना था उसने सब दे दिया। तो द का द लिटिल भी आप लोग क्या कर गए, समझ गए। तो बहुत अच्छे से आप इसे समझ गए होंगे। आ लिटिल भी समझा दिया, द लिटिल भी समझा दिया, लिटिल भी समझा दिया। इसका यूज बिल्कुल ही किसकी तरह है बच्चों, इसका यूज बिल्कुल ही हमारा अ फ्यू, द फ्यू और फ्यू की तरह ही है। बस फ्यू का प्रयोग आप काउंटेबल नाउन का नाउन के साथ करते हैं और लिटिल का प्रयोग आप किसके साथ करते हैं, अनकाउंटेबल नाउन के साथ। और फ्यू का प्रयोग किसके साथ करते हैं, तो काउंटेबल नाउन के साथ करते हैं। बहुत अच्छे से समझिएगा, एक बड़ा टॉपिक है जिसे हम आपके सामने रख रहे हैं और अच्छे से समझ लेंगे तो मुझे नहीं लगता कि कहीं आपको कोई मुश्किल होने वाली है। बस एक एक बात आप अच्छे से समझते जाइए, तब जहाँ चीज़ें ना समझ में आए एक बार फिर से आप वीडियो को रिपीट करके देखते रहिए, आपको सब कुछ आ जाएगा, कोई ऐसी चीज़ नहीं रहेगी जो नहीं आएगा। एक बात और है जिसे डिस्कस कर देता हूँ जाते जाते, वीडियो को समाप्त करते करते, वो है क्या, सम का प्रयोग। चूँकि कई जगह मैं सम वर्ड यूज कर रहा हूँ तो आप जानते रहिए, सम का प्रयोग हमेशा अफर्मेटिव सेंटेंस में होता है, याद रखना। किसमें, अफर्मेटिव, मतलब ना तो निगेटिव ना तो इंट्रोगेटिव। सम का प्रयोग कहाँ करते हो, अफर्मेटिव किस अर्थ में करते हो, तो किस अर्थ में, कुछ के अर्थ में। वहीं एनी का जो प्रयोग होता है वो एनी का प्रयोग निगेटिव और इंट्रोगेटिव में होता है। किसमें, नेगेटिव या इंट्रोगेटिव में होता है। नेगेटिव में होगा या किसमें होगा बच्चों, ये इंट्रोगेटिव में होगा। एनी का प्रयोग निगेटिव या इंट्रोगेटिव में होगा। सम का प्रयोग किसमें होगा, पॉजिटिव सेंटेंस या अफर्मेटिव सेंटेंस में होगा। तो सम का प्रयोग किसमें, अफर्मेटिव में करेंगे। वहीं एनी का प्रयोग किसमें करेंगे, इंट्रोगेटिव या नेगेटिव में करेंगे। याद रखिएगा, जैसे he will buy some book, अब यहाँ सम बोल रहे हैं वही, लेकिन अगर ऐसा बोलेंगे she will not buy any books, she will not buy any books, अब नॉट आ गया तो एनी लगाएंगे क्योंकि ये नेगेटिव सेंटेंस है। लेकिन अगर नेगेटिव नहीं है, he will buy some books, तो he will buy यहाँ निगेटिव नहीं है, नॉट नहीं है, ना ही कोई क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ हम किसका प्रयोग कर देंगे, सम का। तो सम और एनी का भी प्रयोग आप यहाँ पर बहुत अच्छे से समझ गए हैं। कुछ वर्ड ऐसे होते हैं बच्चों जैसे hardly, scarcely, barely, semi negative माने जाते हैं। कैसे माने जाते हैं, नेगेटिव। नेगेटिव तो हैं लेकिन ये सेमी नेगेटिव हैं और इनके साथ भी हम लोग एनी का प्रयोग करेंगे। ये वर्ड बिल्कुल पर्टिकुलरली लिख लीजिए, हार्डली, स्कार्सली, बेयरली, ये सब सेमी नेगेटिव हैं और अगर ये नेगेटिव है तो इसके साथ भी हम लोग एनी का ही प्रयोग करेंगे। फिर से मैं वर्ड रिपीट कर दे रहा हूँ, कौन सा, हार्डली, स्कार्सली, बेयरली, ये सब सेमी नेगेटिव हैं। कौन कौन से, हार्डली, स्कार्सली और बेयरली। चलिए एक लंबा सेशन हो गया, हम लोगों ने बाकायदा इन सब चीज़ों को डिस्कस कर लिया है, लेकिन आप 60% ऑफ योर syntax आज हमने इस वीडियो में कंप्लीट कर दिया है। शेष बचा हुआ 40% हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आ, बड़ी मेहनत हुई है इस वीडियो में, अच्छे से देखिएगा, कई बार देखिएगा, समझिएगा चीज़ों को। अगर कोई दिक्कत होती है, कुछ समझ में नहीं आता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। वीडियो यदि आपको अच्छी लगी हो तो इसे अवश्य शेयर करिए और इसका लाभ उठाइए, दूर दूर तक पहुँचाइए। चलिए अगले वीडियो में हम लोग मिलते हैं, ध्यान रखिए, take care, thank you so much.